अस्सलाम वालेकुम friends, welcome back to my channel. तो आज मैं बनाने जा रही हूँ Masoor Pulao. Ghar k Masalo में बनाया है मैंने ये पुलाव। तो आइए चलिए हम इंग्रेडिएंट्स देख लेते हैं। प्रिपरेशन तैयारी जो मैंने की थी स्टेप बाय स्टेप मैं आपको दिखाती हूँ किस तरीके से ये Masoor Pulao मैंने रेडी किया था। तो गाइस देखिए यहाँ पे गैस का फ्लेम फास्ट रख के मैंने एक पतीला चढ़ा दी हूँ। इससे मैं मैंने तकरीबन चार टेबलस्पून ऑयल ली हूँ। अब हम इसमें कुछ खड़े गरम मसाले ऐड करेंगे। दो टीस्पून अक्खा ज़ीरा है, तेज पत्ता है, दालचीनी है, बड़ी इलायची, लौंग और, और काली मिरी है। ये सारे खड़े गरम मसाले हम ऐड करेंगे। आपको अपने रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग लेना है खड़े गरम मसाले, ठीक है। आप देख रहे हैं ये मसाले प्लटर हो गए हैं। अब इसमें मैं दो मीडियम साइज़ के बारीक चॉप प्याज ऐड कर लूँगी। प्याज को अच्छे से इसमें फ्राई होने दूँगी। हल्का गोल्डन ब्राउन हो जाए प्याज तब तक के इसे फ्राई करना है, ज़्यादा लाल नहीं करना है हमें। जैसे ही प्याज हल्का गोल्डन ब्राउन हो जाता है उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे टमाटर। तो यहाँ पर देखिए प्याज का कलर चेंज होना स्टार्ट हो गया है। बस अब हम इस स्टेज पे टमाटर ऐड करेंगे। यहाँ पे मैंने दो बड़े साइज़ के टमाटर चॉप कर ली थी, ये पूरा ऐड कर दूँगी मैं। इसे अच्छे से सौटे करेंगे टमाटरों को। और अब इसमें हम हरी मिर्च डालेंगे। ये तकरीबन मैंने पंद्रह हरी मिर्च ली हूँ, बीच में से स्लिट करके हम इसमें ऐड करेंगे। इन सबको अच्छे से हम मिला लेंगे, एक मिक्स दे देंगे। तकरीबन पाँच से सात मिनट हम इसे कुक होने देंगे अच्छे से। देखिए ये कुक हो रहा है अच्छे से। अब यहाँ पर जाएगा अदरक लहसुन का पेस्ट। तो यहाँ पे मैं दो बड़ा टीस्पून भर कर ली हूँ अदरक लहसुन का पेस्ट, ये ऐड कर लेंगे हम और इसे अच्छे से भून लेंगे मसालों में। गैस का फ्लेम अभी भी फास्ट है, इसे अच्छे से मिलाकर आपको अच्छे से भूनना है। जब तक के भूनना है जब तक के टमाटर जो है हमारे अच्छे से गल नहीं जाते, ठीक है। तो ये प्रोसेस कम से कम पाँच से सात मिनट करने के बाद मैं आपको आगे दिखाती हूँ। तो यहाँ पे देखिए प्याज, टमाटर और हरी मिर्ची अच्छे से भुन रहा है। अब हम हम इसमें पाउडर के मसाले डालेंगे। तो यहाँ पे मैंने एक टीस्पून भरकर रेड चिली पाउडर ली हूँ, हाफ़ टी स्पून हल्दी, दो बड़े चम्मच धनिया पाउडर ली हूँ मैंने, और एक बड़ा चम्मच मैंने लिया है ज़ीरा पाउडर, और हाफ़ टी स्पून मैंने लिया है गरम मसाला, और नमक सॉल्ट एज़ पर टेस्ट लिया है मैंने। ये सारे मसाले डालने के बाद इसे इसकी भुनाई हमें अच्छे से करनी है। पर भुनाई करने से पहले मैं आपको एक और चीज़ दिखाती हूँ। यहाँ पे मैंने ओवरनाइट काली दाल जो है, मसूर की दाल, अक्खे मसूर की दाल, ये भिगोई थी। दो कटोरी दाल मैंने ओवरनाइट भिगो के रखी थी।
देखिए इसके दाने देखिए कितने खिले खिले हो गए हैं ओवरनाइट भीगने की वजह से। फिर मैंने इसे दो तीन बार वॉश कर लिया। अब इन मसालों की भुनाई हम अच्छे से कर लेंगे कम से कम पाँच से दस मिनट के लिए। उसके बाद मैं ये दाल जो मैंने आपको दिखाए थे दो कटोरी, वो मैं इसमें ऐड करूँ ऐड करके इसे अच्छे से एक मिक्स दूँगी, अच्छे से भुनाई कर करूँगी और फिर मैं उसमें चावलों को ऐड करूँगी। तो तकरीबन मैंने दाल और चावल मिलाकर तकरीबन डेढ़ किलो इतना प्रोसेस मैं कर रही हूँ। आप अपने रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग ऐड कीजिएगा दाल और चावल को, ठीक है। तो ये भुनाई करने के बाद प्रोसेस फिर मैं आपको दिखाती हूँ आगे। तो यहाँ पे देखिए पाँच से दस मिनट हो चुके हैं, मसालों की भुनाई जो है वो अच्छे से हो रही है। अब इस स्टेज पे हम दाल जो है वो ऐड कर देंगे, पूरा दाल ऐड कर लेंगे हम अच्छे से और इसको एक अच्छा सा मिक्स दे के तकरीबन पाँच से दस मिनट हम कुक करेंगे। उसके बाद हम इसमें चावलों को ऐड करेंगे, ठीक है। ये प्रोसेस करके फिर मैं आपको आगे दिखाती हूँ। तो यहाँ पे देखिए दाल ऐड करने के बाद इसकी भुनाई का प्रोसेस जो है वो अच्छे से हो गया है। अब हम इसमें चावल ऐड करेंगे जो मैंने आपको स्टार्टिंग में बताई थी। चावल को वॉश करके रेडी कर लिया था मैंने, इसे मैं पलट दी हूँ मैंने अभी। अब हम क्या करेंगे, इसे एक अच्छा सा मिक्स दे देंगे और तकरीबन मैं इसमें चार ग्लास पानी ऐड करूँगी, रिक्वायरमेंट के हिसाब से आप ऐड कीजिएगा, ठीक है। अब देखिए गैस का फ्लेम फास्ट ही है और मैंने इसमें चार ग्लास पानी जो है वो ऐड कर लिया है। अब इसे एक प्रॉपर बॉईल आने देंगे। देखिए ये जो ग्लास है अभी, इसे भरकर मैंने चार ग्लास लिया था, इतना पानी लिया है मैंने। आपको अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से ऐड करना है जितना आप बना रहे क्वांटिटी, ठीक है। तो अब इसे हम ढक देंगे, ढककर हम इसे फास्ट फ्लेम पे कुक होने देंगे जब तक कि इसमें प्रॉपर बॉईल नहीं आ जाता तब तक कुक करेंगे। फिर मैं दिखाती हूँ आगे। पानी में बॉईल आना शुरू हो गया था, तकरीबन दस मिनट हो चुका है। ये देखिए दस मिनट के बाद अभी पानी सूख रहा है। अब ये स्टेज पे हम इसे दम पर रख देंगे, ठीक है। तो अब मैं क्या करती हूँ, मैं गैस का फ्लेम स्लो कर दूँगी और मैं पुलाव को दम पे रख दूँगी तकरीबन और दस मिनट के लिए हम इसे स्लो फ्लेम पे कुक करेंगे बस। फिर उसके बाद हमारा Masoor Pulao जो है वो बनकर तैयार हो जाएगा। फिर मैं आपको इसकी फ़ाइनल प्लेटिंग और लुक बताती हूँ आगे। दस मिनट हो गए, अब चेक कर लेते हैं। तो देखिए यहाँ पे हमारा Masoor Pulao जो है प्रॉपर तरीके से बनकर तैयार हो गया है। अब मैं आपको इसकी फ़ाइनल प्लेटिंग करके दिखाती हूँ आगे। तो गाइस देखिए यहाँ मैंने फ़ाइनल प्लेटिंग कर दी हूँ। हमारा जो Masoor Pulao है बनके रेडी हो गया है। घर के मसालों में क्विक और इजी Masoor Pulao बनके तैयार हो, हो गया है। आप इसे कचूम्बर के साथ सर्व कर सकते हो, रायते के साथ सर्व कर सकते हो, जैसे आपके घर में पसंद करते हैं। तो इस सिंपल, क्विक और इजी रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत टेस्टी बनता है ये और बहुत यम्मी लगता है। तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करना और मुझे अपनी दुआओं में याद रखना गाइस। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।